परिक्षा नियमे पुरादिकारी काराले द्वारा जूनियर एड़ेट सिक्षक भरती को लेकर के एक और विग्यप्ती जारी की गई है जिन्होंने ओफलाइन मोड में अपना आवेदन किया था उनके एडमिट कार्ड के संबंद में और सांती सांत परिक्षा हाल में कौन-कौन से महतोपून डोकुमेंट ले जाने हैं आपको ताकि आपको परिक्षा में शमलित होने से वंचीत ना किया जाए इसकन पर आप विग्यप्ती देख पार होंगे जैसा कि आपको ग्यात होगा 50% पादेता की वज़ए से अभियर्थियों को इस सिख्षक भरते में शमलित नहीं किया गया था और मानने कोट के आदेश के बाद से इन अभियर्थियों से ओफलाइन आवेदन PNP कारेले पर लिए गये थे इन अभियर्थियों के लिए btcexam.in वेबसाइट पर दिनांक 14 अक्टूबर 2021 के दोपहर के बाद से इनका जो एड्मिट कार्ड है वो अपलोड कर दिया जाएगा आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं 14 अक्टूबर 2021 के दोपहर के बाद से आप अपना एड्मिट कार्ड btcexam.in से डाउनलोड कर पाएंगे जिन्होंने ओफलाइन मोड में आवेदन किया था सांथी कौन-कौन से महतोपुर्ण डॉक्यमेंट ले करके जाने इसके बारे में भी इसमें जानकारी दी गई है तो सबसे पहले तो आपका प्रवेश्पत्र ही हो जाएगा दूसरा आप अपना प्रसिक्षण का मूल प्रमाणपत्र ले कर जाएंगे ठीक है यानि की B.A.D. हो गया या फिर B.T.C. हो गया उसका जो सर्टिफिकेट होता है ओरिजिनल आपको ले करके जाना है या प्रसिक्षण योगिता के अंतिम सेमेश्टर की निर्गत अंक प्रती की मूल प्रती कहने का मतलब की आपका अंतिम सेमेश्टर D.A.D. के कंडिशन में और B.A.D. के कंडिशन में अंतिम वर्स का ओरिजिनल मार्क सिट ले करके जाना है इसके बिना आपको परिक्षा में शमलित नहीं होने दिया जगा या उच्छे प्रात में किस तर्का U.P.T.E. या फिर सीट का ओरिजिनल सर्टिट आपको ले करके जाना है ये तीनो या या में था कहने का मतलब तीनो में से कोई भी एक डॉक्मेंट आपको ले करके जाना है प्रवेश्पत्र ले करके जाना है और एक photo ID proof जो की आवेदन में अपने लगाया था वो लेकर के जाना है यहाँ पर मैं बता दूँ कि बहुत से भीरती जो जनवरी 2021 में seated की परिक्षा होई थी उसको qualify किया होंगे तो CBSC के दुवरा अब physically या फिर original mark seat physical रूप में नहीं दिया जाता है तो DG Locker वाला जो PDF है आप उसको print out करा करके उसके आधार पर भी परिक्षा में शमलित हो सकते हैं कोई भी समस्या नहीं होगी आप उसके आधार पर परिक्षा में शमलित हो पाएंगे जूनियर एड़ेट सिक्षक भरती में बहुत से भीरतियों का आवेदन निरस्त कर दिया गया है बीना किसी सूचना के अब जब इन अभीरतियों ने PNP कारेलेप पर पता किया तो इनको पता चला कि इनके हस्ताक्षार या फिर इनके फोटो और घोशना पत्र में आवेदन प्रक्रिया पूर नहीं की गई थी जिनकी वज़े से इनका आवेदन निरस्त किया गया है और साथ ही इन अभीरतियों ने वहाँ पर धरना प्रदर्शन भी किया कि अगर आपने आवेदन को निरस्त किया तो कम से कम मैसेज के मादयम से या फिर इमेल के मादयम से आप इनफॉर्म कर सकते थे जिस प्रकार से CBSC सीटेट की परिक्षा में इनफॉर्म करते है कि आपक नहीं किया गया और directly इनका जो आवेदन था वो निरस्त कर दिया गया है साथी इसमें ऐसे अभीरतियों की संख्या बहुत जादा है जो की offline mode में आवेदन किये थे तो इन अभीरतियों का भी admit card जारी नहीं किया जाएगा जिनका इन सभी चीजों में problem था और जिन्होंने ल पून अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद भगवान करें आपका दिन शुब